लखनों के सिकंदरबाग चौराहे पर पूर्सों के पुसाग पहने एक महिला के प्रतिमा श्थापित की गई है यहाँ प्रतिमा बिरांगना उदादेवी की स्वतंदरता संग्राम में दिखाई गए बीरता का प्रतीख है उदादेवी ने 1857 की लड़ाई में अपनी बीरता से कई अंग्रेजों को मोत के खाट उतार दिया था इतिहास के पन्नों में उन्हें भले ही वो अस्थान नहीं मिल पाया हो जितना मिलना चाहिए था लेकिन लखनों और आसपास के इलाकों में आज भी उदादेवी की सहादत को याद करते हुए लोग नमन करते हैं दलित समदाय से आने वाली उदादेवी लखनों के नवाव वाजिद ली साह की बेगम हजड महल के सुरच्छा में तैनात थी जबकि उनके पती मक्का पासी नवाव की सेना में थे उदादेवी का बलिदान आजादी की लड़ाई में दलितों के योगदान और महलाओं की फुमिका को बया करता है 10 जून 1857 को चिनहाट के पास इसमाईल गंज में अंग्रेजों के साथ हुई लड़ाई में मक्का पासी ना मारे गए होते तो साइट विरांगना उदादेवी का नाम इतिहास में दर्ज नहीं होता अपने पती मक्का पासी हिस साथत के बाद उदादेवी के मन में अंग्रेजों से बदला लेने की आग भड़क उठी वह बेगम हज़त महल की महिला सेना में भरती हुई सिकंदर बाग की लड़ाई में 16 नौमबर 1857 को वह पुर्शों के वेश में एक पेड़ पर चड़ गई और वहीं से करीब 36 अंग्रेज सेनकों को मार गिराया इसके बाद बीर गती को प्राप्त हुई उदादेवी लखनों के उज्रियाओं में पैदा हुई थी यह वर्तमान में गोंगते लगर छेतर में हैं उनके जन्म की सही तारीक तो नहीं पता पर इतिहास कारों के मताबिक उनका जन्म 1830 के आसपास हुआ था जब वह 17 वर्श की थी तभी उनका विवाह मक्कापासी से लड़ते समय सहीद हुए थे उदादेवी ने उनकी मौत का बद्रा लेने की ठान ली थी अठारा सो सताउन में अंग्रेजों के खिलाब जब पहला विद्रों हुआ तो नवाव वाजिदरी साह को कोलकता निर्वासित कर दिया गया था इसके बाद उनकी बेगम हज्यत महल ने कमान समाली और अंग्रेजों के खिलाब करांद कानियों को एकठा करने में जुट गई बेगम हज्यत महल ने उन्हें अपने सैन दस्ते में सामिल कर दिया उदादेवी को पती मक्का पासी के मोत का बद्रा लेने के लिए यह सही समय लगा उन्होंने पुरसों के और सिकंदरबाग पहुच गई वह वहां लगे एक विसाल पीपल के पेड़ पर चड़ गई उधर अंग्रेजी सेना 16 नुमबर 1877 में सिकंदरबाग पहुची ही थी कि स्वतंदरता सेनानियों ने आकर्मन कर दिया उदादेवी ने पीपल के पेड़ पर चड़े चड़े अंग्रेज सेनकों को निशाना बनाया उन्होंने 36 अंग्रेज सेनकों को मार गिराया तभी कैप्तन वाइलस और डाउंसन पहुचे और अंग्रेजू की लास देखकर दंग रह गए दाउसन ने पीपल के पेड़ की ओर देखकर कहा कि गोलिया पेड़ पर चड़ा लाल जै दर सल्वा बिरागना उदादेवी थी 1457 में बिरागना उदादेवी इसकी साखाओ पर चड़कर अंग्रेजी सेननी के छक्या चुड़ाय थे और उनसे लड़ते लड़ते इसी ब्रच के पास सहीद हो गई थी तो उस समय के इतिहास को समेटे हुए ये बरगत का पेड़ आज भी 20 साल काय में मुझूद है आप हमारे पीछे तस्वीरों में देख सकते हैं 200 साल पुराना ये पेड़ है जो राजधाई लखनों के NBRI परिसर में मुझूद है इस तरीके के राजधाई लखनों में लखबग 28 पेड़ है जो सरचित किये गए है